गैज आपने छोटे मोटे कीड़ों को तो अपने आसपास घूमते हुए जरूर देखा ही होगा और इन छोटे कीड़ों को देखने के बाद आपको लगता होगा कि भाई ये कीड़े हमारा क्या ही भिगाड लेंगे लेकिन यकीन मानिए ये सोच आपकी बिल्कुल ही गलत है दुनिया भर में एक्सिडेंट से जितने जाद लोग नहीं मरते उससे कई गोना जाद लोग इन कीड़े मकोडों के काटने से मर जाते हैं ये देखने में तो छोटे होते हैं लेकिन इनका दिया हुआ घाओ इतना जादा गंबीर होता है कि बल भर में किसी भी इंसान की मौ हुआ जो कि चलती फिरती मौथ हैं तो गाइस वीडियो का इन तक जरूर देखना क्योंकि आज की इस वीडियो में आप सभी को बहुत ज्यादा मज़े आने वाले हैं तो चलिए स्टार करते हैं हम अपनी आज की इस वीडियो को टॉप 10 टेंजरस बग्स इन दवर्ड जिस पर लपक के हमला करता है बैसे तो यह चोटा सा दिखने वाले जीव एक कोक्रोच की तरह दिखाई देता है लेकिन इसे कोक्रोच समझने के बूर कभी मत कर देना क्योंकि यह कोक्रोच से बहुत ही ज्यादा खत्रनाक होता है इस बग के काटने पर काफी तेस दर्द का बिनोना लगता है नमबर 9 पर है मस्क्यूटोस दुनिया में सबसे आम जीबों में से एक मच्छर को तो हर कोई जानता ही होगा जो कि हमारे आसपास पाए जाते हैं इन मच्छरों के बारे में हम आपको जो भी खतरनाक चीजे बताएंगे उन चीजों पर आप विश्वास नह है कि मच्छर आपको रात के अंधेरे में कैसे ढूंड लेता है दरहसल हमारे सास लेने से जो कारवंडाई औक्साइड निकलती है तो लगभग 70 फीट की दूरी से भी मच्छर को इसका पता चल जाता है और उसके बाद यह आपके पास आकर आपको खून चूसने लगता है म इस बात का अंदाजा आप इसी से लगा सकते हैं कि दुनिया भर में हर साल लगभग 12 लाख से जादा लोगों की मौत मच्छरों द्वारा फैलाई गई बीमारियों से होती है पूरी दुनिया भर में लगभग हर 30 सेकेंड में एक बच्चे की मौत मच्छर के काटने से हो ज सभाव यह मध्यों की सामने आने पर भी उस पर टूट पढ़ती है और इस मध्यों मख्य के डंक में एक कहाट उतारने के लिए काफी है और इन्हें और भी जादा खत्रनाक बना देता है इनका जुन्ड कियों escuela पर highway झालक करती है और इस सी हजार से भी ज़्यादा मधुमख्यां सामिल होती है जो कि इन्हें अगर एक बार किसी जानबर या इंसान पर घुसा आ जाए तो फिर तो यह उन्हें पीछा करकर के मारती है नमबर सेविन पर है बॉट फ्लाइज तो गैज अब हम बात करने जा रहे हैं दुनिया की सबसे खतरनाक बॉट फ्लाइज मधुमख्य के बारे में ये नॉर्मल मधुमख्यों से बहुत ही जादा अलग और बहुत ही जादा खतरनाक होती है क्योंकि जब है मधुमख्य किसी इंसान या जानबर को काटती है तो यह उसके अंदर अपना लार्वा छोड़ देती है यह लार और इस मधुमक्खी के बच्चे इंसान के सरीर में ही बड़े होने लगते हैं गैस अभी जो आप वीडियो देख रहे हैं इस वीडियो को देखने के बाद आपको कितना घिनोना लग रहा होगा तो फिर आप अब इस बात का तो अंताजा खुद लगा ही सकते हैं ये मधुमक्खी कितनी ज़्यादा खतरनाक होती होगी इस मधुमक्खी से बच के रहना बरना आप भी इसी बीमारी का सिकार हो जाएंगे नमबर 6 पर है अफरिका में यह मक्खी जो बीमारी फैलाती है उसे स्लीपिंग सिकनेस के नाम से जाना जाता है अगर इस बीमारी का समय से इलाज ना कराये जाए तो इस बीमारी से पीड़ ब्यक्ति की मौत भी हो जाती है और इसके लावा इस बीमारी का इलाज भी काफी जोखिम भरा है क्योंकि इसकी ट्रीटमेंट में दी जाने वाली मेडिसन्स के साइड इफेक्ट्स बहुती ज़्यादा खतरनाक होते है जबी है मदुमक्की किसी को काटती है तो यह उसके अंदर जालेबा पैराशीट्स को छोड़ देती है जिसके बज़े से इंसान का अपना सेंस आफ कंट्रोल खो जाता है और उसे नींद ना आने की समस्या भी पैदा होने लगती है और इसके बाद उस इंसान को काफी दर्दनाक मौत मिलती है यह बीमारी इतनी ज़्यादा खतरनाक है कि इसके चलते अफरीका में ही हर साल आधे मिलियन से भी ज़्यादा लोगों की मौत हो जाती है बैसे तो माना जाता है कि भारतिय मकडियां ज्यादा खतरनाक नहीं होती है योगि ज्यादा तर भारतिय मकडियों की प्रजातियां जहरीली नहीं होती है लेकिन उन्हीं मकडियों में से कुछ प्रजातियां बहुती ज्यादा खतरनाक होती है उनी मकडियों में से एक brown rescue spider है यह मकडि एक रुपए के सिक्के जितने बड़ी होती है लेकिन इसका चहरा काफी ज़्यादा खतरनाक होता है इस मकडि के मुँँ में एलोटीन नाम का जहर पाया जाता है जो कि बहुत ही ज़्यादा खतरनाक होता है और इस मकडि के बारे में एक बात कही जाती है कि इसका जहर रैटल स्नेक के जहर की तुनला में काफी ज़्यादा खतरनाक और जहरीला होता है लेकिन इस मकडि की एक सबसे अच्छी बात है कि यह मकडि जिसे भी काटती है उसके अंदर एक बार में जादे मातरा का जहर नहीं छोड़ती है लेकिन यहीं मकडी अगर किसी इंसान या जानवर को बार बार काट ले तो उस इंसान की मौत भी हो सकती है इस मकडी के काटने से इंसान के अंदर कमजूरी आने लगती है और internal bleeding शुरू हो जाती है और tissue cells बरवाद होने लगते हैं इस बग का नाम जित्रा romantic है ये उत्रा ही ज़्यादा खतरनाग भी है इन्हें kissing बग नाम से इसलिए जाना जाता है क्योंकि ये अलग लग जीबों का खून चूसते हैं और इसका एक और कारण है कि जब भी ये जीब किसी इंसान के सामने आता है तो ये उसके सिर्फ lips पर ही डंक मारते हैं ऐसा सायद ये इसलिए करते हैं क्योंकि सरील के वुकाबले lips पर डंक मारना और lips से खून चूसना इनके लिए ज़्यादा आसान होता है यह किसी इंसानों को खून ही नहीं चूसता है बलकि है इंसानों के अंदर पेरासीट भी ट्रांसफर कर देता है जिससे इंसानों की बीमारी और भी ज़्यादा बढ़ जाती है और मरने के कगार पर आ जाता है इस जीव के द्वारा मरने से इंसानों की तो गिंती हो जाती है क्योंकि इस जीव के प्रकोप से मरने वाले जानवरों की संक्या बहुत ही जादा है नमर थी पर है फ्लीज गाइस यह एक ऐसा गीड़ा है जो कि चिंदा रहता है सिर्फ खून पीकर यह देखने में आपको भले ही चोटा लग रहा हो लेकिन दुनिया फर में प्लेग जैसी बीमारियों को फैलाने वाला यही जीव है जिसकी बज़ाय से कुछ सालों पहले यूरूप में 25 मिलियन से भी जादा लोगों की मौते होई थी याने की उस समय धाई करोड से भी जादा लोगों की जाने चली गई यह जीव अपनी पूरी लाइफ एक जानवर के सरीड से दूसरे जानवर के सरीड में ट्रांसफर होकर ही बिताते हैं और इसी के साथी साथी ये कई तरह की बिमारियों का आदान परदान भी करते हैं इसके सिकार में कुत्ते, बिल्ली और कई तरह के पक्षी और इसी के साथी साथ इसमें इंसान भी सामिल हैं ऐसे में यह है उन जीवों का खून चूसते सूसते उनके ही सरीर में कई हजारों की तादात में अंडे देते हैं जो कि सिर्फ एक महीने की टाइम पीरेड में ही कई लाखों में बदल जाते हैं नमबर टू पर है जाइंट हॉंट्स एसेया में पाये जाने वाले यह इंसेक्ट्स दुनिया के सबसे खतरनाक इंसेक्ट्स होते हैं, जो कि हर साल लगभग 40 से भी ज़्यादा लोगों की जाने ले सकते हैं, क्योंकि इसके अंदर बही जहर पाया जाता है, जिसे निरुनॉक्सिन नाम का जहर कहा जाता है, जो कि किसी भी जानवर या इनसान को मौत की नींद अगर बात की जाए इसके खाने की, तो इससे अपने से छोड़े छोटे इंसेक्ट्स पसंद होते हैं, मधुमक्यों के घर में घुसते ही यह जीब अचानक से हमला बोल देता है, और इसका आकार भी मधुमक्यों से लगबग 5 गुना जादा बड़ा होता है, देखते ही दे इस चीटी को बुलेट आंट के नाम से बलाया जाता है, यह है एक ऐसी जीब है, जिससे कई मीलों दूर रहने में ही आपकी भलाई है, क्योंकि अगर गलती से भी इस चीटी ने आपको काट लिया, तो भाई आपको लेने के देने पड़ जाएंगे, इस चीटी के अंदर ए आपको एक बंदूग की गोली लगने के बराबर होगा, यही कारण है कि इस चीटी को बुलेट आंट के नाम से जाना जाता है, वैसे आपको इन सभी डेंजरस बग्स में से, सबसे ज़्यादा डेंजरस बग्स पॉंसर लगा, और आपने इन सभी में से कितने जीबो को अपने आखों से देखा है, और क्या आपको इसमें से किसी ने काटा है, अगर काटा है तो भई मोझे नीचे कमेंट करके जरूर बताना, तो गाइस मिलते हैं एक और नई इंटरस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाई